गरम गरम ये एक कटोरी खा लो, ना इसमें बादाम डला है ना काजू डला है, फिर भी सेहत और स्वाद से भरपूर है ये रेसिपी, जिसे बनाने में तो सिर्फ पाँच मिनट लगेंगे लेकिन इसके फ़ायदे पाँच गुना बढ़कर मिलेंगे। ये जो है मैंने खुद ब्रेकफास्ट में रोज़ खाया है, जिससे मुझे फटाफट से तंदुरुस्ती मिली है और सारी कमजोरी दूर हुई है। इसलिए मैं आपको इसकी रेसिपी बता रही हूँ ताकि आप हो, बच्चे हो, बड़े हो, बुजुर्ग हो, सब के सब अच्छे से तंदुरुस्त रहे। तो चलिए ये क्या है और इसमें कौन सी हेल्दी हेल्दी चीज़ें हम डालेंगे वो जल्दी से जान लेते हैं। लेकिन सबसे पहले हेलो एवरीवन, Eat Yammiecious पर आपका स्वागत है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें मिक्सी का छोटा वाला जार लेना है और फिर आप देखिए मैंने लिया है यहाँ पर दो टेबलस्पून Kaddu ke bij. इस रेसिपी में मैंने ये ख़ास तौर पर इसीलिए लिए हैं क्योंकि इसमें मैंगनीज़ और विटामिन के होता है जो कि हमारे अंदरूनी घावों को जल्दी से भरता है। साथ ही साथ जिंक, फास्फोरस जैसे ढेर सारे मिनरल्स होते हैं जो कि हमारे इम्यून सिस्टम को बैक्टीरिया और वायरसेस से लड़ने की ताकत देते हैं। फिर इसी के साथ साथ ये दो टेबलस्पून मैंने मेलन सीड्स लिए हैं, यानी कि Tarbuj ke bij लिए हैं। इसमें भी ढेर सारे मिनरल्स होते हैं जैसे कि zinc, iron, copper, magnesium, potassium. अब जो है आप इसमें खरबूजे के बीज भी डाल सकते हैं क्योंकि इन सीड्स का और लेने का फ़ायदा ये होता है कि इसमें जितने फ़ायदे होते हैं उससे भी कम इनमें कैलोरीज होती है। बादाम और काजू की तरह इनमें फैट नहीं होता है। अब ये जो हमारी हेल्दी रेसिपी है ये मीठी Kheer के जैसे स्वाद में बनेगी। तो मीठा करने के लिए यहाँ पर मैं इस तरह की जो धागे वाली मिश्री होती है वो ले रही हूँ, जिसको मैंने थोड़ा टुकड़ों में तोड़ लिया है और इन्हीं बीजों के साथ हम इसे डाल देंगे ताकि ये आसानी से पीसने में आ जाएगी। अगर आप चाहें तो इसमें चीनी भी डाल सकते हैं या फिर शुगर फ्री का भी आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सबको बस हमें अच्छे से पीस लेना है और ये हमारा एक हेल्दी पाउडर बनकर तैयार हो जाएगा। आप चाहें तो इसको ढेर सारा बना करके डब्बे में स्टोर करके रख सकते हैं ताकि रोज़ के रोज़ आपको इसे पीसने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर हमें इसको अच्छे से बारीक पीस कर लेना है जिससे कि ये खाने में आसानी से आ जाएंगे और इनके जितने भी न्यूट्रिशंस है वो आसानी से हमारी इस रेसिपी में रिलीज़ हो जाएंगे क्योंकि इसको बनने में बस पाँच मिनट लगने वाले हैं। तो अब बस एक कढ़ाई को हमें गीला करके लेना है पानी से और फिर जितना कटोरी हमें इसे बनाना है उतना कटोरी इसमें दूध डाल देना है। जो दूध है वो हम ऐसा लेंगे जिसमें ना मलाई हो ना फैट हो, क्योंकि हमें इसको ज़्यादा कैलोरी वाला नहीं बनाना है। तो मैंने गर्म किया हुआ मलाई निकाला हुआ दूध लिया है और मैं ये चार कटोरी बना रही हूँ। तो ये चार कटोरी दूध भर के मैंने इसमें डाल दिया है, जिसकी मेज़रमेंट मैं आपको एम एल में बताऊँ तो ये पाँच सौ एम एल दूध है, यानी कि पूरा आधा लीटर दूध मैंने लिया है।
अब इसमें हम डालेंगे एक दालचीनी का टुकड़ा, जो कि एक लकड़ी होती है, लेकिन इसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। इसमें ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जिसके इतने ज़्यादा फ़ायदे होते हैं कि आप गिनते गिनते ही थक जाएंगे। तो हमें यहाँ पर बस दूध में इसे डाल देना है, जिससे इसके सारे फ़ायदे दूध में आ जाएंगे और एक बहुत अच्छा फ्लेवर भी आ जाएगा। फिर इसके बाद हम लेंगे वन फोर्थ टीस्पून हल्दी, जिसे कि दूध के साथ लेने के हज़ारों फ़ायदे होते हैं, क्योंकि इससे शरीर की इम्यूनिटी बढ़ती है और ढेर सारी बीमारियां शरीर में रह नहीं पाती हैं, क्योंकि ये हल्दी के जो पावरफुल गुण होते हैं वो उन्हें दूर भगा देते हैं। अब ये जो हमने Kaddu ke bij, Tarbuj ke bij और मिश्री वाला जो पाउडर बनाया है ये भी हम इसी में डाल देंगे, क्योंकि मैंने ये इसी के हिसाब से बनाया है तो सारा मैंने इसमें डाल दिया है। बाकी अगर आपने इसको पहले से बनाकर रखा है तो तीन से चार टेबल स्पून आप ये पाउडर इसमें डाल सकते हैं। और जो मीठा है वो भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें टेस्ट करके डाल सकते हैं। अगर आपको थोड़ा इसको ज़्यादा Kheer के स्वाद में ही खाना है, एकदम मीठा मीठा बनाकर, तो आप इसमें ज़्यादा मिश्री भी डाल सकते हैं। बस इसको मैंने अच्छे से इसमें मिक्स कर लिया है। और अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप Oats. इसे हिंदी में जई कहा जाता है। ये गेहूं के जैसे ही एक फसल होती है, लेकिन क्योंकि आजकल ये ब्रेकफास्ट के तौर पर खाई जाती है तो इसको प्लेन रोल्ड Oats की तरह ब्रेकफास्ट में इंस्टेंट पैकेट की तरह ये मिलते हैं। तो हमें यहाँ पर प्लेन वालों का ही इस्तेमाल करना है। इसे हम इसमें डाल देंगे तो ये एकदम से Kheer वाला इसका टेक्सचर आ जाएगा और Oats में भी कैलोरी कम और फ़ायदे ज़्यादा होते हैं। इसे तो धरती पर सबसे ज़्यादा हेल्दी अनाज भी कहा गया है, क्योंकि इसमें ढेर सारे मिनरल्स होते हैं, न्यूट्रिशंस इसमें भर भर के होते हैं और इसको बनाने में काफ़ी कम टाइम लगता है। हमने यहाँ पर दूध में बस सारी चीज़ें एक साथ डाल दी हैं। अब हमें कुछ नहीं करना है, बस इसको अच्छे से उबलने देना है। जैसे जैसे ये गर्म होगा, इसमें कुकिंग स्टार्ट होगी, तो जो Oats है वो इसमें घुलने लगेगा और इसमें एक गाढ़ापन आने लगेगा। तो हमें यहाँ पर बस इसको चम्मच से चलाते रहना है ताकि ये नीचे जल ना जाए। इस तरह की जो रेसिपीज़ होती है वो हम अपने नाश्ते में रोज़ बनाकर खा सकते हैं, क्योंकि इसमें ना तो स्वाद की कमी होती है ना ही सेहत की कमी होती है। जब भी हम हेल्दी चीज़ें बनाने का नाम लेते हैं तो उसमें काजू बादाम को ज़्यादा शामिल किया जाता है, जो कि कभी-कभी महंगे भी होते हैं और हर कोई उसे नहीं ले पाता है। तो यहाँ पर इस रेसिपी को क्योंकि मैंने अपनी डाइट में रोज़ लिया बनवा कर खाया है, तो मैं आपको इसकी रेसिपी बता रही हूँ ताकि आप भी इसे खाकर तंदुरुस्त रहें। यहाँ पर बस देखिए आप, ये अच्छे से पकने लगा है, गाढ़ा हो चुका है और इसको हमें कुछ इस तरह का ही रखना है, क्योंकि जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो ये और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो हमें इसको बस एक पतला Kheer के जैसा इसको बनाकर ले लेना है।
अब ये सेहतमंद Kheer हमारी बनकर तैयार है, लेकिन अब इसमें एक सेहत का ख़जाना हम और डालेंगे जिसको हम Makhana के नाम से जानते हैं। तो ये मैंने आधा कप फुल Makhana लिए हैं जिनको मैंने हल्का सा ड्राई रोस्ट करके रखा हुआ है, तो ये मैं इसमें डाल रही हूँ। इसके फ़ायदे अगर आप सर्च करेंगे तो पढ़ पढ़ कर हैरान रह जाएंगे कि इतने हल्के हल्के Makhana के इतने भारी भारी फ़ायदे होते हैं। तो इसके साथ साथ बस ये थोड़ा सा मैंने वन फोर्थ टीस्पून इलायची का पाउडर और लिया है, ये भी मैं इसमें डाल रही हूँ। फ्लेवर के लिए सिनेमन स्टिक्स जो हमने इसमें डाली है, दालचीनी, उसका अच्छा सा फ्लेवर आ गया है। बस थोड़ा सा मैंने इलायची का पाउडर और डाल दिया है। तो ये कुछ इस तरह से हमारी हेल्दी और टेस्टी Oats की kheer बनकर के तैयार हुई है, जिसमें सभी चीज़ें अच्छे से पक गई हैं क्योंकि इनको पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो अब हम क्या करते हैं कि जो इसमें दालचीनी हमने डाली है उसको निकाल देते हैं क्योंकि इसके फ्लेवर्स और इसके जितने भी फ़ायदे हैं वो इसमें आ गए हैं और ये अब खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो अब हम इसको जल्दी से गर्मा गर्म सर्व करेंगे। इसे हम सर्दी, गर्मी, बरसात कभी भी खा सकते हैं, सुबह ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं, डेजर्ट के तौर पर भी इसे खाया जा सकता है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगती है। और आपको अपनी डाइट में हेल्दी लेना है लेकिन टेस्टी भी खाना हो और कभी अचानक अगर मीठा खाने का मन हो जाए तो फटाफट से आप इसे बनाकर खा सकते हैं क्योंकि आपने देख ही लिया है कि इसे बनाना कितना आसान है। तो बस अब आप भी इसे बनाइए, खाइए, अपनी और अपने परिवार की सेहत बढ़ाइए। और अगर आपको फिर मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा सभी के साथ इसे शेयर करें और आप हमारे चैनल Eat Yammiecious को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि मेरी ऐसी और भी रेसिपीज़ आपको आगे देखने को मिलती रहें। अब हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्द ही मिलते हैं। Till then enjoy this healthy healthy recipe and thanks for watching Eat Yammiecious.